हलो आप सभी उमीद करते हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे सेहतमद होंगे खुशाल होंगे और अपना अच्छी तरह से धिहान रख रहे होंगे हम सब भी मज़े में हैं और सान्वी खुशी है ना स्कूल से आने वाले थे तो उन लोग के लिए मैं ये मलाई वाला जो स जाधा बॉयल हो गया तो वह जो तोड़ा गुलावी हो जाता है ना फिर मीथा मीथा उसमें से आटोमाटिकली स्वीट हो जाता है वह तोड़ा मीथी मीथी खुश्बू आती है और इसकी मलाई भी एकदम रबडी जैसी हो गई थी तो फिर मैंने बना के देती हूं तो उन लोट और इसके बाद ये थोड़े करेले रखे थे पेरे पास ये थोड़े चोटे-चोटे करेले थे मैं इनको भरवा करने के हिसाब से लेकर आई थी बट मुझे टाइम नहीं लगा तो ये थोड़े से पुराने हो गए थे तो मैंने सोचा इनको काट करके इनकी सबजी ब लगती है ये थोड़े-थोड़े से ना येलोनेस लेने लगे थे तो इसकी सबजी कर देती हूं तो मैंने इसको साफ कर लिया था थोड़े नमक लगा के रख दिया था मेरे पास थोड़ा पालक भी रखा था जो मैं बच्चों को स्कूल में बना के दूंगे ऐसा मैंने तो आज डो रेसिपीज में यूज करने वाली हूँ तोड़ा मैंने यहाँ पे आलू चॉप कर लिये हैं पालक भी मैंने भिगो के रख दिया है हमेशा जो हरी पतिदार सबजियां होती हैं उसे कम से कम 15-20 मिनट देड़ सारे पानी में डुबो के रखा करें तो इससे जो उसके पत्तों पे दूल बगएरा चिपकी होती हैं मिट्टी बगएरा होती हैं वो सब सेटल डाउन हो जाती है और एकदम साफ हो जाता है आपका साग उसके बाद उसे रिंस करके आप इस्तमाल कर लें तो मैंने थोड़ा सा पालक यहाँ पर चॉप कर लिया है मैं आलू प्यास के साथ पालक के पकॉड़े बनाने वाले हों सब कुछ मिला करके और यह इतने स्वाद लगते हैं क्रंची भी बहुत बनते हैं टीस्टी बहुत लगते हैं वो फ्राई हो के एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी बन जाते हैं, बहुत मस्त लगते हैं यह पकॉड़े, तो मैंने आलू थोड़े चोटे ही काटे हैं, और इसके अंदर कटा हुआ प्याज, हरा धनिया, हरी मिर्ची, पालक अड़ कर दिया है, तो बड़ा सा काली मिर्ची का इस भी ज्यादा लगता है, थोड़े से मैंने इसके अंदर मसाले आड़ कर दिया है, और इसके बाद मैं इसके अंदर आड़ करूंगी बेसन, बस इतना कि यह अच्छी तरह कोट हो जाए, और थोड़ा जो पालक बच गया है, उसको यूज करने के लिए मैं पालक वाली द नहीं दे सकता है, क्योंकि यह मेरे आजुबा जो बहुत सारा कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है, तो उसका नौई ही सारा है, तो पकोड़े बनाने के लिए एक यह बहुत ही अच्छी टिप है, जो हमेशा काम करती है, वह यह कि जो भी आपकी सबजियां है, पहले उसको बे आइडाल करके बैटर बना लें, और फिर इसको फ्राइ कर लीजे, और यह वाले पकोड़े बहुत अच्छे लगते हैं, मैं इसमें कभी-कभी पालक मिलाती हूं, कभी-कभी मेथी भी मिलाती हूं, और कभी-कभी गोबी भी मिला देती हूं, हर तरह से यह बहुत अच्छे और अब ही जब मैं ये वीडियो एडिट कर रहे हूं स्क्रीन पर कोड़े देख रहे हूं तो मेरा फिर से मनो रहा है कि मैं वापस से इनको बनाओं इनको लेकिन गरम गरम इंजॉई कीजेगा चाहे तो चाय के साथ चाहे तो चतनी के साथ इन फाक्ट दही में ना तड़का लगा देंगे ना उसके साथ भी बहुत अच्छे लग मैं उसको कभी-कभी दाल और पालक साथ में उबाल के भी बना लेती हूं और कभी-कभी दाल इस तरह तोड़े से गी नमक और हल्दी के साथ पहले उबाल लेती हूं और जो पालक है उसको फिर बाद में तड़का लगाती हूं तो उस तरह से बहुत फ्लेवर फुल बनता ह आज मैं वैसे ही बनाने वाली हूँ अभी दाल मैंने चड़ा दी है और यहां पर यह देखिए यह पांच फोरन और मैंने मस्टर्ड ओयल गरम कर लिया है करेले को चौका लगा देंगे और थोड़ा सा मैंने हींग भी आड़ किया है यह सबी मसाले थोड़े से बुन जाएं पंच फोरन को बहुत जादा नहीं बुनना होता है वरना वो करवाहट पकड़ लेता है इसके बाद जो करेले थे उसके अंदर हमने नमक लगा के रखा था ना तो इसके बाद उसको वाश करना है तीन चार पानी से थोड़ा सा स्क्वीज कर लीजे उसका एक्सेस वाटर औ अगर आपको करेले की करवाहट बिल्कुल ब्रदाश नहीं होती है या जादा करवा Görly का करेला आपके पास है तो आप यह तरीका कर सकते को मैं हमेशा इस तरह नमक लगाके नहीं बना दी कभी कोई मैं डारीक भी बना देती हूं बट यह करेली का लौट ठोड़ा सा पुर प्रफटी में बेसिक से मसाले आट करेंगे तोड़ा ज्यादा धनिया का पाउडर हल्दी पाउडर तोड़ा कम ही मिर्ची कारेले में अच्छी लगती है आपको चटपटा पसंद है तो आप उस हिसाब से मिर्ची आट कर सकते हो और बस यह मसाले के साथ अभी इसको टॉस कर होती है जो क्विक तो है ही बट समर्ज में यह बहुत ज्यादा अच्छी लगती है तो यहां पर जो मेरे करेले डन हो गए थे अच्छी तरह पक चुके हैं तो थोड़ी सी मैं शुगर आट कर रही हूं और उसी हिसाब से मैं तोड़ा आमचूर भी आट करूंगी थोड़ा सा चुटकी भर गर्म मसाला भी आट किया है तो थोड़ा खटा मीठा सा मीठे मीठे नहीं लगेंगे पर जो हमने आमचूर मिलाया उसको बैलन्स करने के लिए शुगर आट किया तो एक उमामी सा टेस्ट आएगा जो बहुत अच्छा लगता है आप ट्राय करके देखेगा इस तरह से करेले और प्यास का भुजिया इतना तो यह जल्दी बनता और इतना बड़िया लगता है अगर आप मेरी तरह करेला लवर हो आपको यह अच्छे लगने वाली है फटा-फट से दाल को तड़का लगा देती हूं मैं कडाई के अंदर गी में भी आप तरह का लगा सकतो वह भी बहुत अच्छा लगता है मैं अड़का है थोड़ा सा जीरा थोड़ा सा हींग और इसके बाद प्याज और यह जो पालक वाला दाल है इसमें प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है बिल्कुल मैंने ओईल के अंदर कर दिये अभी टमाटर जब तक सॉफ्ट होंगे तब तक इसको पकाने के बाद मसाले आड़ कर रही हूं मैं धनिया का पाउडर लाल मिर्ची का पाउडर थोड़ा सा हल्दी पाउडर यहां भी आड़ करूंगी ठोड़े से मेथी दाना आड़ कर दिये हैं और अभी यह सा ही पालक है इसको हमने ब्लांच नहीं किया है और बस इसे आप मसाले में कोट करते जाएंगे बूनते जाएंगे तो यह कुछी सेकंड्स में विल्ट डाउन हो जाता है और यह हाफ दन तो यहीं पर हो गया बूनते बूनते बस यह जो पालक का मसाला यह रेडी है वैसे तो एक सीटी उसको देना पसंद करती हूँ so that सारे जो फ्लेवर्स हैं अच्छी तरह से ब्लेंड हो जाए एक दूसरे में homogenously तो मैं डखन लगा के एक सीटी ले लूँगे वैसे आप चाहें तो खुले पैन में एक बॉय लाने तक इसे पका ले और इधर मैं डिनर बनाने में बिजी हूँ यहाँ पे शर्मा जी वेरियस मूवर्स और पाकर से बात कर रहे हैं उनका जो प्राइस है जितना वो कोट कर रहे हैं वो अंडिस्टाइंड करने के लिए और सो स्लॉट क्या देंगे कब आएंगे बहुत सारी डीटेल्स होती हैं तो कई सारे से बात कर रहे हैं जिससे भी फाइनल हो जाए सही से बैठ जाए उससे हम लोग फिर भुक कर लेंगे और यहाँ पर दाल देखें कितना बढ़िया हो गया है आपको जानकर रहानी होगी मेरे बच्चे यह पालक वाला डाल मेथी वाला डाल इतने चाहों से खात दाती है कितनते बेख आपकता है जाए सानकर वेर वाला में होगी मेरे बच्चेशित इतननी हो जाए यह भुक कर देघें आपकते हैं ई одна गращ will काने ही से खातृ़ष में जाए included. झाल झाल कुछी ऐसे उपर वो फोल इसको बढ़ा साइट से खोल इसको बाहर को फोल फीच अपनी दरफ को हां खोलो लुप जाकुछ लगाना पड़ेगा शानु दया दिखाओ कैसा दया है वेरी गड़ और वहाला विड़ा दिखाओ कैसा है बिफॉर कि शो मिंगा इसी की वहीं से कूलिंग कम होती है पता है अधर सानु फुशी से निकल वाकिल आता हूं दूसरी वाली ग्रेंश आता है वेरी पुशी निकल या देखो इस में से कैसे cooling होगी जिलो बटा कि उसके ओपर ही ग्रेसीट के ओपर समना तुमारे उपर निंचे कर ले बटा आप इस में दोनों में से दिखड़ा होगी वो कहते हैं ना कि माता पिता फर्स टीचर होते हैं जब अच्चे स्कूल भी नहीं जाते हैं जब बिलकुल नन्न नन्न बच्चे होते हैं वो तब से मावाप उनको जाने अंजाने बहुत सारी चीज़ें almost daily basis पर सिखा रहे होते हैं बहुत कुछ बच्चे हमें देखकर खुद सीख जाते हैं और बहुत कुछ हमें उन्हें सिखाना पड़ता है सिखाना चाहिए intentionally हम सिखाने की कोशिश करते हैं तो बस उसी में एक next step है शर्माजी बच्चों को filter कैसे निकालें कैसे clean करें आज वो सिखा रहे हैं तो शुरू शुरू में खुशी से नहीं हो रहा था क्योंकि बच्चे थोड़े से hesitant भी होते हैं कि पता नहीं मैं ठीक से करूँगी की नहीं और छोटे बच्चे हैं उनको learning का capacity बहुत अच्छा होता है लेकिन पता नहीं क्यों थोड़ी से जिजक रहती है उनका confidence उतना हाई नहीं होता वो भी माबब पर ही आता है कि उनका confidence boost करने के लिए उनको किस तरह support किया जाए तो शुरू शुरू में खुशी हुसी तरह जिजक रही थी school में भी वही होता है मतब ये भी teacher का जिमेदारी होता है कि बच्चे का best बाहर निकालें उसका जो डर है वो हटा करके तो पहले वो जिजक रही थी पर शर्मा जी ने उसको छोड़ा नहीं समझाते रहे तो दीरे दीरे दोनों बच्चे ने अच्छे तरह से filter filter clean कर लिये और AC अभी अच्छी cooling दे रहा है पापा आये थे next day की बात हो रही है यह भी next day पे मैं आपसे मिल रही हूँ ममी पापा आये थे तो मैं बना रही हूँ चाय they love their masala चाय तो उनको जिस तरह की चाय पसंद है मैं जब वो आ जाते हैं तो उसी तरह की बनाती हूँ मूवर्स अंपाकर्स का अपॉइंट मिल गया था मूवर्स अंपाकर्स या पाकर्स अंपॉवर्स जो भी आप कहते हैं क्योंकि दोनों ही तरह से नाम होते हैं उन लोगे तो अपॉइंट मिल गया था काफी ज़्यादा नजदीक का था हमारे पास उतना ज़्यादा टाइम था भी नहीं शॉर्ट नोटीस पर हम लोग जो शिफ्ट है वो कर रहे हैं क्योंकि फिर शर्मा जी को ऑफिस रिज्यूम करना है तो उनको जो हाउस टोर है हम लोग ने ऑनलाइन दिया था कॉल पर हाउस टोर दिया था उन्होंने फिर सारा सामान देखा फिर उन्होंने बजट बताया and then they were like कि आपका ये बेड कैसा है तो शर्मा जी ने कहा कि ये जो है डिसिंटिग्रेट हो जाता है तो दे वर लाइक कि वो हम नहीं करेंगे सिर्फ उठा करके ले जाएंगे तो फिर हस्बिन को ये लगा कि ये फिर करके रख लेते हैं इससे पहले कि वो लोग आएं तो दो बेड है मेरे पास तो दोनों को इस तरह से डिसिंटिग्रेट किया जा सकता है तो शर्मा जी क्योंकि पापा आए हुए थे उन्होंने पापो को बता है तो पापा ने कहा कि चल और इस मामले में मैं मेरे साससो की तारीफ करूंगे वैसे तो उनकी तारीफ करने के लिए बहुत सारे मुद्दे हैं बट जब इभी थोड़ी विज़रोत होते हैं वो तूरंत आकर खड़े हो जाते हैं चोटी से चोटी हेल्प के लिए वो हमेशा अवैलेबल है तो यहां पर शर्मा जी को पूरा हेल्प करा रहे हैं पापा जितनी देर वो काम करते हैं उतनी देर वो भी उनके साथ लगे रहते हैं और यहां पर यह वाला बैड ओल्मस्ट खुल चुका है और एक और बात आपने आज तक लगबल चार साल हो गया है अगर आप शुरू से मेरे व् घर की गंदिगी मेरा अगली घर दिखा रही हूं विच इस लाइक प्राक्टिकल घर जब शिफ्टिंग होती है घर कितना मैस्ट अप हो जाता है क्या समान कहां रखा है कुछ आइडिया नहीं लगता और यह बैड खोलें तो इसके नीचे से भगवान जाने इतनी डस कैसे इकट जाते हैं इसको है न डस्ट बनी कहते हैं जो अप किती भी सफाय करें बड़ार बट यह बेड के नीचे Ăश कबर्ट के ऊपर कहीं पर इसा सर्फिस आप साहिए वहां पर पहली ही बाहर हम लोग सफाई करेंगे कि इसको मूव करना इतना आसान भी नहीं है तो इसके अंदर बाहर सारी गंदेगे आप देख लीजे सानु खुषी है थोड़ा काम बिगाड़ रहे हैं थोड़ा सवार रहे हैं इस वक्त पर थोड़ी सी किया हुआ है तो ने खया पापानी तो पहले कीबे अरंग उसका मास्टर व्याम और टिसिंटिग्रेट कinkiा है तो एग哥 depicted उसके इसको मास्टर चाह Bardzo Dopलओ तो इस वाले बैट के अंदर जो सामान है वो पूरा-पूरा निकाल के दूसरे रूम में रख रहे हैं और अभी इसको खाली कर लेंगे और ये देखें इस वाले बैट के नीचे ना बहुत सारी गंदिगी थी होता क्या है एक तो जो डास बनीज में आपके बूर्ण वो भी होई जाते हैं दूसरा क्या जैसे हमारी जो डुमेस्टिक हेल्प होती हैं आपके घर में भी होता होगा जितना सर्फिस दिखता है वो ब बैट के नीचे ही कठे हो गया है और जो स्टेइन आपको दिख रहा है वो एक्चली हम लोग ने इस घर में काम लगवाया था जब फरनीचर बनवाया था तो वो तब जब भयाया थे उन लोग का वो ग्लू वगेरा वहां गिरा हुआ हुआ है पहले आया तो इसको मैंने सा के दू़ और हुआ है उन लूब तोimos सोलकित की सुखंवेहाशिए वो फोर सबठको जिफसे ही सेहाश जु़त्वे सेहा वब है ऌने वोगो मैंने इसा कर दे 한번 carriageो ने अकम लाur हुआ है के एक की सही हो जो है सम ले on इस रूम में थोड़ा स्पेस भी कम है ना बेड को मैंने कई बार थोड़ा-thोड़ा सा खिसका के चारो तरफ से क्लीन कने की कोशिश तो की है उतना ही क्लीन होता है बट पूरा ही उसको जैसे आज यह पूरा ही हट गया है ना तो पूरा का पूरा फरशाच पहली बार दीख तो ऐसा पहली बार ही हो रहा है तो यह है वो उनका ग्लू वाला स्टेन जो मुझे लगा कि पानी डाल देंगे तो दूल बगेरा घुल जाती है तो हट जाएगा बट यह नहीं अटा ग्लू था सूखा वा था तो शर्मा जी ने पूरा स्क्रेप करके अटाया उसके बाद मैं पोचा कर दिया जहां जहां से समान निकलता जा रहा था समान निकाल निकाल के पारलली में तोड़ा थोड़ा क्लीन करती जा रहे थी क्योंकि फिर इवेंचर यह सारी डस्ट कपड़ों में ही चड़ जानी है यहां वापस से चाय बना रही हूं हम लोग फ्री होकर बैठे थोड़ा भी काम से फ्री हो गया है तो थोड़ा मी टाइम निकालने के लिए तो हम लोग देख रहे थे कॉमेडी यह स्टैंड अप कॉमेडी विद टी एंड फैमिली